छत्तीसगढ़ में जो है berojgari bhatta योजना 2023 जो है आपका आ चुका है। एक अप्रैल से आप लोगों के खाते में आना जो है पैसा शुरू हो जाएगा और वो किस तरीके से होगा संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में आप सभी को देखने को मिलेगा। पच्चीस सौ रुपये आपको प्रति माह जो है हर एक महीने आपको पच्चीस सौ रुपये जो है आपको दिया जाएगा इस berojgari bhatta की योजना के तहत। इस वीडियो में आप सभी को बताऊंगा कि आवश्यक दस्तावेज क्या है, योग्यता क्या होगा, इसके लिए क्राइटेरिया क्या होगा, आवेदन करने के प्रारंभिक तिथि की क्या है, आवेदन करने के लास्ट डेट कब है और आवेदन आपको जो है कहाँ जमा करना है और किस तरीके से आपको जो है पैसा मिलेगा। काफ़ी स्टूडेंट इस भ्रम में है कि देखिए दो वर्ष का आपका रोज़गार पंजीयन जो है होना चाहिए, तो बहुत से स्टूडेंट का अगर रोज़गार पंजीयन नहीं है, इसमें आयु सीमा मिनिमम अट्ठारह वर्ष है, वहीं मैक्सिमम पैंतीस वर्ष है। तो ज़रा सोच के देखिए तो जो स्टूडेंट जो बारहवीं पास करते हैं वो सत्रह साल के रहते हैं और इसमें दो वर्ष का रोज़गार पंजीयन बोला गया है, तो कहाँ से उनके पास दो वर्ष का रोज़गार पंजीयन होगा और किस तरीके से आपको इस योजना का लाभ आपको मिल सकता है। और एक मिस्टेक अगर आपने एक छोटी सी अगर मिस्टेक कहीं कर दिया तो आप इस योजना का लाभ बिल्कुल नहीं ले सकते, आपको किसी भी तरह से berojgari bhatta योजना का लाभ नहीं मिल पाएगा। तो कोई भी गलती आपको नहीं करना है। तो अब मैं आप सभी को बताता हूँ berojgari bhatta योजना के लिए आपके पास जो है योग्यता जो है क्या होनी चाहिए, मिनिमम आपके पास क्वालिफिकेशन। तो ऐसे अभ्यर्थी जिनकी शैक्षणिक योग्यता बारहवीं पास, अगर आपने बारहवीं पास किया है माध्यमिक शिक्षा मंडल रायपुर बोर्ड से या फिर आपने ओपन यूनिवर्सिटी से पास किया है, फिर भी आप आवेदन कर सकते हैं। साथ में बारहवीं पास होने के बाद आपके पास जो है रोज़गार पंजीयन होना चाहिए। रोज़गार पंजीयन की अवधि आपका दो वर्ष जो है पूर्ण होना चाहिए। और इस बार अगर किसी का रिन्यूअल का डेट आ गया है फिर से रोज़गार पंजीयन का, तो उनको बिल्कुल भी नहीं मिल पाएगा berojgari bhatta योजना। और जिनका अभी डेट नहीं आया है इसी 2023 में होगा तो उनको मिल पाएगा। अगर तीसरे हम क्राइटेरिया की बात करें तो परिवार का कोई भी सदस्य सरकारी नौकरी या प्राइवेट नौकरी में नहीं होना चाहिए। आपके परिवार के किसी भी पर्सन का ना ही कोई गवर्नमेंट जॉब हो और ना ही कोई प्राइवेट सेक्टर में जॉब करता हो। अगर प्राइवेट सेक्टर में भी जॉब करता है फिर भी आपको इस योजना के लिए आप जो है लाभ नहीं ले सकते। साथ में पाँच एकड़ से कम ज़मीन या पचहत्तर क्विंटल से कम धान की बिक्री होनी चाहिए, यानी कि आप जो सोसाइटी में धान बेचते हैं आपका पचहत्तर क्विंटल से कम धान जो है बिकना चाहिए। यदि पैंसठ क्विंटल बिकता है या सत्तर क्विंटल बिकता है और आपका जो है ज़मीन की बात करें, खेत की बात करें तो आपका पाँच एकड़ से कम, यानी कि अगर आपका तीन से चार एकड़ है तो आपको मिल जाएगा berojgari bhatta योजना।
साथ में परिवार की वार्षिक आय एक लाख से कम होनी चाहिए, यानी कि आपका इनकम एक लाख से अगर कम का है तब आप इस योजना का लाभ ले पाएंगे। साथ में छत्तीसगढ़ बेरोजगारी भत्ता पूर्व में प्राप्त नहीं होने चाहिए, यानी कि यदि आप पूर्व में इस योजना का लाभ ले रहे हो तो आपको इस योजना का लाभ बिल्कुल भी नहीं मिल पाएगा। और पच्चीस सौ रुपये आपको जो है प्रति माह जो है हर एक महीने जो है आपको बेरोजगारी भत्ता योजना का लाभ आपको दिया जाएगा। आगे अगर हम बात करें आवश्यक दस्तावेज की, ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर आपके पास ये सभी डॉक्यूमेंट्स नहीं होंगे तो आपको इस योजना का लाभ जो है किसी भी प्रकार से आप नहीं ले सकते। और आप जो है बेरोजगारी भत्ता योजना में जो आपको पच्चीस सौ रुपये और हर साल आपको जो तीस हज़ार रुपये मिलना रहेगा ये भी आपको नहीं मिलेगा। तो इसके लिए आपका आय प्रमाण पत्र जरूरी है, साथ में बारहवीं उत्तीर्ण अंक सूची, रोजगार पंजीयन प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, आधार कार्ड और निर्धारित प्रारूप आपके पास होना चाहिए। तो सबसे मेन इम्पॉर्टेंट है आपका आय प्रमाण पत्र। अगर जिन्होंने भी अगर आय प्रमाण पत्र नहीं बनवाया है वो अवश्य रूप से जो है आय प्रमाण पत्र बनवा लीजिए। अगर आपका पास आय प्रमाण पत्र नहीं होगा तो आप किसी भी तरह से इस योजना का लाभ नहीं ले सकते। साथ में आपके पास जो है ट्वेल्थ या बारहवीं का अंक सूची होना चाहिए, रोजगार पंजीयन का आपके पास जो है सर्टिफिकेट होना चाहिए, निवास प्रमाण पत्र, छत्तीसगढ़ निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए, साथ में आपका आधार कार्ड, ये चीज़ें हैं। तो आवेदन आपको कैसे करना है, तो किस तरीके से आपको आवेदन करना है, काफ़ी स्टूडेंट सोच रहे होंगे कि इसके लिए जो है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना शुरू होगा, ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से फॉर्म फिलअप कर लेंगे, लेकिन इसमें ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यदि आप अगर शहर में रहते हैं तो आपको नगर निय-, नगर निगम के नियत आपको जो है कार्यालय में जमा करना है, शहर वालों के लिए नगर निगम। वहीं यदि आप गांव के निवासी हैं, गांव में रहते हैं तो आपको जो है जनपद पंचायत, अपने जनपद कार्यालय में आपको सभी डॉक्यूमेंट्स को, चाहे वो आधार कार्ड हो, बारहवीं के सर्टिफिकेट हो या फिर आपका इनकम टैक्स सर्टिफिकेट हो, इन सभी चीज़ों को आपको रोजगार पंजीयन का सर्टिफिकेट, इन सभी को आपको जनपद में और नगर निगम में जमा करना है। और berojgari bhatta योजना जब आपको स्वीकृति हो जाएगा तो आपको जो है इसमें एक नोटिस मिलेगा जिसमें लिखा रहेगा आपके द्वारा छत्तीसगढ़ बेरोजगारी भत्ता प्राप्त करने हेतु आवेदन फॉर्म भरा गया था, जिसमें आपकी आवेदन स्वीकार कर ली गई है। आपको एक वर्ष की कुल राशि तीस हज़ार रुपये की चेक आपको कार्यालय, जनपद पंचायत या फिर नगर निगम में उपस्थित होकर आप जो है प्राप्त कर सकते हैं। इसमें बिल्कुल भी आपके अकाउंट में, बैंक अकाउंट में बिल्कुल भी पैसा नहीं आने वाला, आपको जो है चेक के माध्यम से दिया जाएगा और चेक को आप अपने अकाउंट में जमा करके पैसे को अपना विड्रॉल कर सकते हैं। इस प्रकार कुछ महीने के बाद आपको फिर से चेक लेना है। जब आपका दूसरा महीने का पेमेंट आएगा, द्वितीय चेक लेने के लिए आपको फिर से नोटिस मिलेगा और द्वितीय वर्ष की भी राशि यानी दो वर्ष का जो berojgari bhatta योजना टू वर्ष के लिए सिर्फ दो वर्ष के लिए है।
दूसरे साल भी आपको तीस हज़ार रुपये मिलेगा और तीस हज़ार रुपये भी आप जो है चेक कार्यालय, जनपद, नगर निगम में उपस्थित होकर आप जो है प्राप्त कर सकते हैं। तो इस तरह से आपको इस योजना का लाभ जो है लेना है। साथ में आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। आपको चेक लेने के लिए जो नोटिस आपको प्राप्त होगा उसमें आपको जो है संबंधित जैसे सरपंच का हो गया, पार्षद का हस्ताक्षर और उसके अलावा आपके पास जो है दो गवाहों का हस्ताक्षर कराना जो है आपको अनिवार्य होगा। यदि दो गवाहों का हस्ताक्षर नहीं है तो आपको चेक जो है नहीं मिल पाएगा और आप जो है इस बेरोजगारी भत्ता योजना के तहत पच्चीस सौ रुपये जो आपको हर एक महीने दिया जाएगा, यानी एक साल में आपको जो है तीस हज़ार रुपये मिलेगा। इस योजना का लाभ आप बिल्कुल भी नहीं ले पाएंगे। तो जल्द ही इसके लिए berojgari bhatta योजना के लिए आवेदन करना जो है प्रारंभ हो जाएगा, आवेदन करना शुरू हो जाएगा। तो जो भी स्टूडेंट इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं अभी से अपने संपूर्ण डॉक्यूमेंट जो है रेडी रखें। इसी महीने के लास्ट वीक में जो है लगभग पच्चीस से पच्चीस से तीस मार्च के बीच में जो है इसके लिए नई अपडेट जो है निकल कर आ जाएगा और आप लोग इसमें आराम से आवेदन कर सकते हैं। तो इसी तरह से मेरे चैनल्स पर नई नई वीडियोस जो है, नए नए गवर्नमेंट जॉब वैकेंसी से रिलेटेड वीडियोस मिलते रहेंगे। वीडियोस अगर अच्छा लगा हो, पसंद आया हो, प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करके रख लेना एंड वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। और इसी तरह से एक के बाद एक आप लोगों को नई नई गवर्नमेंट जॉब वैकेंसी से रिलेटेड वीडियोस मिलते रहेंगे। तो जो भी इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं, berojgari bhatta योजना, और ये योजना जो आप लोगों के लिए एक अप्रैल से शुरू होने वाली है। एक अप्रैल से आपके अकाउंट में जो है पच्चीस सौ रुपये, यानी कि एक साल का आपके अकाउंट में जो है तीस हज़ार रुपये जो आपको मिलने वाला है। तो इसी तरह से आप इस योजना का लाभ अच्छे से उठा सकते हैं। कोई भी डाउट्स हो तो कमेंट ज़रूर करना, आप सभी के कमेंट का रिप्लाई ज़रूर करूँगा। तो कोई नई अपडेट्स आएगा तो आप सभी को अपडेट जो है मिल जाएगा।